प्रेम करना आसान होता है, लेकिन अगर प्रेम विवाह में न बदले तो निराशा से लाइफ में उलझन ही दिखाई देती है। लव लाइफ में जानिए अपने राशि के अनुसार प्रेम विवाह में सफलता पाने के उपाय। mesh rashi, इनके प्रेम विवाह का संबंध सूर्य के कारण बनता है और शनि के कारण टूट जाता है। डॉट प्रेम विवाह को सफल बनाए रखने के लिए इनको नित्य सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। हर शनिवार को काली वस्तुओं का दान करना चाहिए। वृष राशि, इनके प्रेम विवाह का संबंध मंगल के कारण बनता है और बृहस्पति के कारण टूट जाता है। डॉट प्रेम विवाह को सफल बनाए रखने के लिए मंगलवार का उपवास रखें। हर बृहस्पतिवार को पीली वस्तुओं का दान करें। मिथुन राशि, इनके प्रेम विवाह का संबंध शुक्र से बनता है और मंगल से टूट जाता है। चांदी और सफेद रंग के प्रयोग से प्रेम विवाह सफल हो सकता है। लाल रंग से बचे और मंगलवार को गुड़ का दान करें। kark rashi, इनके प्रेम विवाह के सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका शनि की होती है। प्रेम विवाह को सफल बनाए रखने के लिए शनि मंत्र का जाप करें। प्रकाश का दान करें। सिंह राशि, इनके प्रेम विवाह करवाने में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है शनि और तोड़ने में बुध। प्रेम विवाह को सफल रखने के लिए हल्के नीले रंग का प्रयोग करें। डॉट प्रकाश का दान करें। बुधवार को हरी वस्तुओं का दान करें। Kanya rashi, यहाँ प्रेम विवाह कराता है शनि और तोड़ता है मंगल। प्रेम विवाह की सफलता के लिए शनि मंत्र का जाप करें। हल्के नीले रंग का प्रयोग करें। हर मंगलवार को हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाए। इस दिन नमक न खाए। tula rashi, यहाँ प्रेम विवाह का संबंध मंगल के कारण बनता है और बृहस्पति के कारण टूटता है। प्रेम विवाह को सफल बनाए रखने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करें। हर बृहस्पतिवार को केले का दान करें और जल में हल्दी डालकर स्नान करें। Vrishchik rashi, प्रेम विवाह होता है शुक्र के कारण और टूटता है बुध के कारण। शुक्र के मंत्र का जाप करें और हल्की सुगंध का नियमित प्रयोग करें। बुधवार को हरी मूंग का दान करें। धनु राशि, यहाँ प्रेम विवाह मंगल के कारण होता है और शनि के कारण टूट जाता है। तांबा धारण करें, गुलाबी रंग का प्रयोग करें, गुड़ खाएं। शनिवार को काली वस्तुओं का दान करें। मकर राशि, यहाँ प्रेम विवाह के होने और टूटने में एक ही ग्रह महत्वपूर्ण होता है चंद्रमा। चांदी धारण करें, चमकदार सफेद रंग का प्रयोग करें। शिव जी की उप।
कुंभ राशि इनका प्रेम विवाह सूर्य के कारण होता है और अक्सर मंगल के कारण टूट जाता है। डॉट सूर्य को जल अर्पित करें, रविवार का उपवास रखें। लाल रंग का प्रयोग न करें, हनुमान जी का दर्शन करते रहें। मीन राशि इनके प्रेम विवाह का संबंध चंद्रमा के कारण बनता है और बुध के कारण टूट जाता है। शिव जी की उपासना करें, पूर्णिमा का उपवास रखें। हरे रंग से परहेज करें।